अस्सलाम वारेकुम दोस्तों हमारे यूटूब चैनल तारीक फोर यू में आपका इस्तक्बाल है मैं हूँ आपके साथ तारीक अनवर नद्वी आज मैं हाजिर हुआ हूँ इंपेट सीरीज का लेसन 5 के साथ आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पिक्चर बॉक्स ग्रा दोस्तों आपने हमारे लेसन नंबर फोर में देखा ओगा वहां में अधायर टिक्स बॉक्स तक डितेईल के साथ बात क्या है आज हम बात करेंगे यहां से पिक्चर टूल के बारे ने यहां से यहां तक के यह हिस्सा यह तीनों box picture tool कहलाता है यह तीनों same है, तीनों का इस्तेमाल same है, तीनों का shape अलग अलग है जिस तरीके से आप चाहें इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो इसका इस्तेमाल किस तरीके से क्या जाता है तो चलिए हम इसको इस्तेमाल करके दिखाते हैं सबसे पहरे हम एक picture box यहां ड्राव कर लेते हैं यह हमारा picture box है इसका shortcut की है shift F4 shift F4 की जरिए से भी इसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम कोई content लिखते हैं कोई वाक्या वगरे लिखते हैं जिसके बीच में हमें उस वाक्या से मुतलिक कोई तस्वीर वगरे उसमें set करने हो तो उस वक्त हम इस picture box का इस्तेमाल करते हैं तो इसमें picture rate करने के दो तरीके हैं पहला तरीका तो यह है कि direct हम यहां से menu bar में जाकर के insert में जाकर के यहां से हम picture एड कर सकते हैं दूसरा तरीका यह है कि हम इस picture पे set double click करेंगे तो हमारे सामने यह पूरा file खुल करके आ जाएगा और जिस file में भी हमारी तस्वीर हो जो तस्वीर हम यहां पे set करना चाहते हैं वो हम आसानी के साथ यहां से set कर सकते हैं तो चलिए हम इस picture को select करते हैं और open पे click करते हैं यह picture हमारा इस box के अंदर आ जिया है अब यह box हमारा उपर और नीचे दोनों जाने थोड़ा सा खाली है अब इसको भी हमें इसके अंदर fill करना है picture को बढ़ा करके यह इस box को छोटा करके इस picture को छोटा बढ़ा करने के लिए हम यहां से इस ribbon bar का इस्तेमाल करेंगे यह ribbon bar का यह hisce यह जाहर करता कि यह picture हमारा इस box के अंदर कितने दूरी पि है नहीं इस side से दाए या बाने की जाने उपसे किस हिस्षपे यह picture है वह यहां से देखाई देता है hasके हम इसको picture खिस्काएंगे में है कितनी दूरी पे है ये बार्डर से उसके बाद ये हिस्सा है जहां से हम पिक्चर की चोड़ाई को कम या ज्यादा कर सकते हैं जैसे 36% अभी ये तस्वीर हमारी चोड़ी है इसको इससे भी हम और चोड़ी करना चाहते हैं इस तस्वीर को यहां से हम इसको 50% कर देते है और इंटर कर देते हैं तो यह देखिए हमारी तस्वीर और चोड़ी हो गई है अगर इसी तरीके से इस तस्वीर को लंबाए में बढ़ाना हो या घटाना हो तो उसको हम यहां से कर सकते हैं जैसे अभी 36% है तो यहां से हम इसको भी 50% करके इंटर कर देते हैं तो यह देखि डार्क देखाना चाहते हैं, तो यहां से हम नमबर डाल करके, जितना डार्क देखाना हो, यहां से देखा सकते हैं, जितना बरायटिन देखाना हो, हलका कलर में देखाना हो, वो हम यहां से कर सकते हैं, उसके बाद के यह हिस्से हैं, जहां से पिक्चर को टेड़ा किया जाता जिस तरह से अभी पिक्चर यह हमारा बिल्कुल सीधा है, इसको हमें कहीं घुमाना हो, तो चलिए हम घुमाग दिखाते हैं, 20% पर डाल को इंटर करते हैं, इस तरह से पिक्चर हमारा तीर्छा हो गया है, उसके बाद के यह हिस्सा है, कि पिक्चर हमारा किस हिस्से में है, ऊ उलटना पलटना हो, इधर से इधर उलटा करना हो, उलटना हो ऐसे करके इधर से, तो उस वक्त हम इसका इस्तमाल करेंगे, जैसे इस पर किलिक करेंगे, यह पिक्चर हमारा इधर से इधर उलट जाएगा, यह देखिये, जैसे मैं किलिक के यह पिक्चर इधर से इधर उलट तो उसके हम इसका इस्तेमाल करेंगे जैसे इस पर हम किलिक करेंगे यह तवीर हमारी इधर आजायेगी यह देखिए। ये पिक्छर हमारी ये तस्वीर हमारी उल्टी हो गई फिर इसको सीधी करना हो तो हूं इसका इसका सीधी सेधी कर सकते हैं। उसके बाद है picture box का दूसर एफ है बाकी इस्तेमाल सेम है जिस तरह से इस बॉक्स का हम इस्तेमाल कि हैं उसके बाद एक तीसरा बॉक्स है पिक्चर टूल का इस तरीके का इसका भी इस्तेमाल सेम है सिर्फ इसके शेप में फरक है और इसका शाट कट की है शिफ्ट एफ सिक्स शिफ्ट एफ सिक्स के जर पड़ेगा, selection tool पे हम जाएंगे, जिसको arrow tool कहा जाता है, selection tool पे हम click करेंगे, यह देखिए हमारा select हो गया है, अब यहां पे एक option दिखाए दे रहा है, यहां से हम इसको और कम या ज्यादा कर सकते हैं, जैसे 6.35 mm यह हमारा अभी goal है, इसको हम 12 point करना चाहते हैं, यह देखिए 20 point कर देते हैं, यह देखिए 20 पे इस तरह से देखाए दे रहा है, अब इसको जिस तरह से चाहें आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस तरह की तस्वीर set करनी हो, उस तरह से आप box ले करके उसको set कर सकते हैं, उसके बाद के यह tool हमारा graphics tool, जिस तरह से picture tool में 3 shape था, उसी तरह से graphic tool में भी 3 shape है, यह सबसे पहला shape जिसका shortcut की है, shift F7, shift F7 के जरीए से इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल उस वक्त क्या जाता है, जब हम किसी ऐलान वगरा design करते हैं, और एलान वगरा में heading या किसी का नाम या कोई अहम जुमला है जिसको हम highlight करना चाहते हैं, तो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, तो चलिए हम इस वाले text को highlight करके देखाते हैं, इसको इसको इस्तेमाल करके, यहां पे हम graphic box एक draw कर लेते हैं, अब इसको हम इसमे color देना चाहें, या इसमे border लगाना चाहें, तो इसको हम यहां से edit कर सकते हैं, जैसे हम border डाल हैं, तो यह देखिए, इस तरह से border हमें देखाई दे रहा है, इस तरह से इसको highlight करना हो, किसी भी जुमला को, या heading वगर को, इसका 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 इस बार्डर में अगर कोई color डालना हो, तो यहां से हम जाकर के आसाने के साथ, इसको color change कर सकते हैं, इसको अगर और highlight करना चाह और edit menu में जाने के बाद, send to back पे click करेंगे, जैसे send to back पे click करेंगे, देखिए, पीछे का text हमें, थोड़ा थोड़ा देखाई दे रहा है, इस text का color हम white कर देते हैं, text का color white करने के लिए, सबसे पहले हम writing या hand tool पे click करेंगे, और इस पे click करेंगे, इस पे click करते ही, यह object हमार जो हमारा graphic box था, वो guide हो गया, दोस्तों यह जरूर याद रखिए कि किसी भी तरह का आप design page पे करना चाहते हैं, या text box हो, या picture box हो, या graphic box हो, या line tool हो, कोई भी tool आप इसमें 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 करते हैं, तो जैसे आप writing mode में जाएंगे, hand tool या writing tool का इसमें करेंगे, उस तो सारा object आपका guide हो जाएगा, इसका यह मतलब नहीं कि वो बिल्कुल guide हो गया है, print में आ जाएगा, वो object को देखने के लिए हमें selection tool पे जाना पड़ता है, तो सबसे पहले हम इस text का color हम white कर देते हैं, text का color white कर दिये हैं, और जो हमारा graphic tool था, वो इसके back side में है, जैसे हम selection tool पे click करेंगे, यह हमारा जाहर हो जाएगा, देखिया, जिस तरह से selection tool पे click किये, यह हमारा जाहर हो गया, इस तरह से हम किसी भी heading वगर को highlight कर सकते हैं, कोई भी आहम जुमला हो, को इस्तेमाल करके हम उसको highlight करते हैं, उसके बाद इसी में और भी दो box है, graphic box, इस box का shortcut की है, shift F8, इस box का shortcut की है, shift F8, इसको भी same इसी तरह के से استعمال करते हैं, बिल्कुल सिर्फिज इसका shape में फर्क है, यह goal है, इसके बाद एक और graphic box है, जिसका shortcut की है, shift F9, इसको भी इस्तेमाल सेम है, इसकी ले editing सेम है, सिर्फिज इसके shape में फर्क है, इसका भी shape इसकी goal है, अगर change कर यहां से आप कर सकते हैं जिस तरह से पिक्चर बॉक्स में हम करके दिखाए हैं उसके बाद कि यह हिस्छा हमारा लाइन टूल का लाता है जिसका शॉर्ट कट की है Shift F10 इसका वे इस्तेमाल किसी जुम्ले वगरे को highlight करने के लिए underline करने के लिए दिखाया जाता है जिस तरह से हम यहां पे कोई जुम्ला हो और इसको underline करके हमें दिखाना है जो हम है तो उसके लिए हम इसका इसका इस्तेमाल करते हैं इसकी भी editing यहां ribbon बार में जाकर के होता है, यहां से हम किस तरह का line डालना चाहते हैं, वो हम यहां से आराम से लेकर कर सकते हैं, और यहां से हम जैसे हम अभी line change किया है, इसको fire point कर देते हैं, इस तरह से हम उसको underline का इस्थेमाल कर सकते हैं, उसका color वगरा change करना चाहे तो हम यहां से आसानी के साथ कर सकते हैं उसका बात कि यह tool, यह tool polygon tool कहलाता है इस tool का इस्तेमाल उस वक्त होता है जब text के बीच में हम कोई तस्वीर डालना चाहता है जैसे कोई मोकररीरीन की तस्वीर से इट की जाती है text के बीच में कि चारों तरफ से उनका text फैला हुआ राता है और बीच में उनकी तस्वीर होती है जिस तरह से यह newspaper में आप देख रहे हैं कि तस्वीर पड़ी हुए और उसके side side में यह ऐसे करके text फैला हुआ है तो इसका इस्तेमाल newspaper वगरा में तकरीर के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिस तरीके से यहाँ पे हम यह draw कर दिया अब इस पे हम selection tool पे जाएंगे और इसको जिस तरह से चाहें हम खीच करके बड़ा करना चाहें जिस तरह से हम picture वगरा set करना चाहें और इस पे किलिक करेंगे इस पे किलिक करते हैं यहाँ पे देखाए देरा run around run around पे अभी check mark नहीं किया वा जिसके वैसे text हमारा इस picture के पीछे छुपा वा जैसे हम इस पे किलिक करके ok करेंगे यह text हमारा चारों तरफ फैल जाएगा इस तरही के से newspaper वगरा ने इस्तेमाल किया जाता है आज यह हमारा toolbar का lesson पूरा हो चुका है दोस्तों उमीद करता हूँ कि अच्छी तरही के समझ में आगिया होगा अगर यह video आपको अच्छी लगी हो तो हमारे channel को subscribe कीजिए और bell icon को जरूर दबाएए ताके हर वीडियो का notification आप तक पहुंचती रहे अस्सलाम आलेकूँ